नमस्कार विके बिन्यूस के सुभा के प्रेम टेम में आपका बहुत बहुत सागत है रुप करते हैं आज की हेडलाइन्स पर ओमिक्रॉन का तीसरा मरीज शहर में पाया गया दुबई से पती के साथ लव टीम महिला संक्रमीत नाकपूर में आज से शहर में पाबंदिया लागू कोविट संक्रमन को देखतु है बंदिश लागू और नितेश राने को बदला लेने की भावना से फसाय जा रहा है नारण राने का नाकपूर एर्पोर्ट परारोप और अब खबरे विस्तार से नाकपूर में कोविट के ओमिक्रोन वेरेंट से संक्रमीत तीसरे मरीज की पूष्टी सोमवार को ही है चार दिनों के बाद पुन्ह एक और संक्रमीत मिलने से चिंताप बढ़ने लगी है संक्रमित मिली महिला मरीज के पती की रिपोर्ट का इंतजार है हाला कि दोनों को ही एम्स में भरती कराया गया है मिली जानकारी के मुताबिक संक्रमित महिला अपने पती के साथ 7 दिसंबर को दुबई गई थी 20 दिसंबर को दोनों दुबई से मुंबई लौटे वहां से वे विमान द्वारा नाकपुर विमान तल पर पहुंचे जहां अर्टी-पी-सी-ार टेस्ट किया गया 21 दिसंबर को दोनों के रिपोर्ट पॉजिटिव आई दोनों के नमुने जांच के लिए भेजे गये थे आज पतनी की रिपोर्ट पॉजिटिव आई जिसमें ओमिक्रॉन विर्यन की पुष्ट हुई दोनों ने ही TK के दोनों डोज ले लिये थे दोनों को एमस में भरती कराया गया ओमिक्रॉन की प्राथमिक जांच की जाने की जानकरी सुत्रों द्वारा बताई गई है नागपुर में कोईट संक्रमन के मद्देनजर राज सरकार ने जारी किये निर्देश अनुसार नागपुर जिले में भी प्रशासन ने पावंध यार लागू की है उलेक निया है कि दो दिन पुरो ही प्रशासन ने इस संबन में नोटिस जारी किया था इसके अनुसार मंगलवार 28 दिसंबर को इस पर अमल किया जाएगा इसी बीच मंगलवार से होटल, रेस्टरांट एवं पिच्चर हॉल राद 12 बजे तक आरम रहेंगे ऐसी जानकारी शरके पुलिसायुकत अमितेश कुमार ने दी है उलेकनीय है कि राजे सरकार ने 9 से सुबद 6 बजे तक जमावबंदी लागू की है जिला प्रशासन एवं मनपा ने इसी कड़ी में शनिवार को आदेश जारी किये थे इस आदेश में कहा था कि अत्तावेशक सेवाय शोड़कर सभी दुकाने रात 9 बजे तक बंद कर दी जा बरहाल सोमवार की रात तक ही हसपश नहीं हो सका था कि मंगलवार को क्या स्तिती रहेगी अधिकारियों का कहना था कि पूरे राज में निशेदा गया लागू है इसे बीच पुलिस आयुकत ने बताया कि रात 12 बजे तक केवल होटल, रेस्टरॉंट एवं पिक्चर हॉल क को ही अनुमती होगी नागपूर के शांति नगर पुलिस स्टेशन के तरत एक बिजल्ट पुलिस स्टेशन बिजली विभाग के सायक अभियंता को गालिया देने और जान से मारनी की धमकी देने के चर्टे कश्चप कॉलेणी निवासी भूसानी परिवार के खिलाब आपरादिक मामराद दर्च किया गया है शांति नगर पुलिस से मिली जानकार के मुताबिक मामला बिजली विल वसुली का है जहां शांति नगर के कश्चप कॉलेणी निवासी भूसानी परिवार के घर शांति नगर बिजली परिशेतर के सायक अभियंता सचिन महले बिजली विल वसुली को गए तबी भूसानी परिवार ने उनके साथ बत्तमी जिकी और उन्हें जान से मारने की धमकी दी जिसके बास साय कभी अंता ने शांतिनगर पुलिस टेशन में भूसानी परिवार के खिलाब शिकायत दर्च की है ग्यात हो कि इससे पहले भी ऐसे कई मामले सामने आये हैं जब बिजली विभाग क के दिकारी को बिजली बिल वसुली के नाम पर उपभुकताओं ने जानलेवा हमला किया है ऐसे में बिजली विभाग के कर्मियों के सुरक्षा का सवाल निर्मान हो गया है सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरिट कालव मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहांची जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाए सुरुची अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूल होने चीए जो देता है Flywheel Aviation Academy Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टिटूट है जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट हॉस्पिटालिटी और टूरिजम मनेजमेंट साथ ही यहां Campus Interview Guidance by Industry Expert Practical Training at Airport Expert Faculty Personal Grooming जैसे कई सारे benefits आप पास सकने है Flywheel Aviation Academy One Degree, Three Job Opportunities Flywheel Aviation Academy Gives you a Degree or Diploma with a Job Flywheel Aviation Academy 365 Gani Nagar LAD College Square Beside Karnatika Bank Nagpur Break के बाद आपका फिर से स्वागत विदर्व में गोंदिया जिला अभी 20 सब से ठंडा है 27 दिसंबर को गोंदिया का दापमान 12.6 डिगरी से दर्च किया गया मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है 28-29 दिसंबर को जिले में भारी बारिश की संभाव ना है मौसम विभाग की अभिवशानी यदि सच साबित होती है तो किसानों को भारी नुकसान होगा जिले में गृष्मकालीन तथा मौसमी फसले लगाई जा रही है आसमान में बादल चाय रहने से फसल को नुकसान हो सकता है 26-29 के शाम से ही आसमान में बादल चाय होए है वै धान खरीदी केंदरों पर खिलिदा गया धान खुले में पड़ा हुआ है गर्चिरोली जिले में सोवार की सुबह से वातारन में बदला आ गया है और पूरे दिन बदरिला मौसम रहा शाम के समय गर्च रोली में हलकी बारिश हुई इसी बारिश से रभी मौसम की तूर यहू, मक्का, अरहर, मिर्च और सबजियों की खेती को नुकसान होने की संभावना है यवतमाल में ठंड लापता है यवतमाल में दिसंबर माह में कडाकी की ठंड रहती है पर इस बार ठंड कुछ दिन ही रहने के बाद लापता हो गई है विगस सब्ताह 10 दिग्री के नीच आया तापमान अब बढ़ गया है सोमवार को नियुनतम तापमान 17 दिग्री धर्च किया गया डॉक्टर गादिवार की पतनी फ्लोलर आर्टिस्ट स्वाती गादिवार ने एशिया बुक ओफ रेकॉर्ड और इंडिया बुक ओफ रेकॉर्ड अपने नाम किया है जी हाँ जिसके लिए उनके काफी सराना की जा रही है नागपुर की जानीमानी फ्लोलर आर्टिस्ट स्वाति गादिवार ने फ्लोलर जोलरी में एशिया बूक रेकॉर्ड और इंडिया बूक आफ रेकॉर्ड अपने नाम किया है उन्होंने 6 गंटे कुछ मिनिट में सैकडो एक से बढ़कर एक जोलरी बनाई है उन्होंने अपने पचासवे जनम दिन पर ही यह रेकॉर्ड अपने नाम किया जिसके लिए उनकी काफी सराना की जारी है जारी है उसके लिए हार्दी शुकाना है हार्दी काफी नासर बहुत बहुत जारी है प्रवीन गादेवार आज का दिन बहुत एत्यासिक है कि मेरी मिसिस ने आज एशिया बुक रिकॉर्ड और इंडिया बुक उप रिकॉर्ड यह दोनों बें अचू किया है यह बहुत गर्व की बात है कि नाकूर में लगवक साथ या आठ साल से ओफ्लोरल आर्टिस्ट है उसका क्रेटिविटी बहुत देखने लाइक है और उनमें आज उसका पचासवा बड़े है और उसने खुद नहीं अपना पचासवा बड़े उसको समर्पित किया है आज ए बन्जी जंपिंग की शुरुआत की गई है जिसका उत्घाटन राज के खेलमंद्री सुनलकेदार कीया गया ग्यात्यों कि शर्में वटर पार्क की कडिमें दौरका वटर भी रखे आप इसके बारे में बस लोगों को जितनी खुश्या दे सकूँ यह कोशिष है मेरी आज पाच्छे साल से तो पाच्छे साल से जी जान तन्मन धनत से लोगों की सेवा के लिए खुशियों के लोगों को मिलना चाहिए इसके लिए बनाया हूं मैं न इंडिया का सबसे बड़ा इसका वाक मेरे यहां पर है जो इंडिया में कहीं भी नहीं है मैं चाहता हूं और जितनी खुश्या दे सकूँ लोगों को इसके लिए इसके लिए मैं पूरी जनता का सायोग चाहिए जनता मुझे इसी तरह प्रेम देते रहे आते रहे यहां बद इतने ही दो शब्त कहूँगा और जन्ता से कहूँगा अपनी खुश्या बटोर ले यहां आकर कि एक पार्ग बनाए है धर्माविया ने धर्माविया यह सारे खुश्या वो सारे परिवार को दे रहे जब बच्चेया पर हसते तो हर मापाप खुश होता है इतनी सारे उनके बाद दुआ है इतने सारा वेल विशे उनको हर साल हर जनम में मिलते रहे यह एडवेंजर्स पार्ग विल बेस्ट इन सेंट्रल अफ इंडिया इतना में उनको शुपा कामने देता हूँ तो सुबा के प्राइम टाइम में बस इतना ही लेकिन अन्य खबरों के लिए देखते रहे वी के बी न्यूज कर्श करण